CBSE worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का चैप्टर 8 जिसका नाम है डेसिमल्स, उसकी exercise 8.3 डिस्कस करेंगे। पुरानी वाली NCERT बुक में ये जो एक्सरसाइज है वो 8.5 है। Question number 1, find the sum in each of the following. तो आपको सम बताना है। तो यहाँ पर देखो डेसिमल वाले नंबर हैं, इनका सम करना है। एक चीज़ आप ध्यान रखना कि जैसे डेसिमल लगा है, डेसिमल के राइट में जितनी भी डिजिट लिखी होगी, तो जिस नंबर में मैक्सिमम डिजिट जहाँ तक लिखी हुई है, जिस प्लेस तक, सबको आपको वहीं तक बना लेना है। अभी हम करते हैं तो वो चीज़ आपको क्लियर होगी। जैसे ए वाले की बात कर लें, 0.007 प्लस 8.5 प्लस 30.08, तो डेसिमल के बाद मैक्सिमम कहाँ तक लिखा है, किस प्लेस तक लिखा हुआ है। तो पहले वाले नंबर में आप देखोगे कि ये टेंथ है, हंड्रेड्स है, थाउजेंड्थ है, यानी डेसिमल के बाद 3 डिजिट तक लिखा हुआ है। दूसरे वाले नंबर में डेसिमल के बाद बस एक डिजिट तक लिखा हुआ है, तो इसको भी 3 डिजिट तक आप बना लोगे। कैसे बनाएंगे? देखो ये चीज़ मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि कोई भी डेसिमल वाला नंबर है तो डेसिमल के राइट साइड लास्ट में हम जितना चाहे ज़ीरो लगा सकते हैं, और ज़ीरो लगा हुआ है डेसिमल के राइट लास्ट में तो हटा भी सकते हैं। तो हम लगा के एक ही जैसा सबको बना लेंगे। अब देखो 0.007 डेसिमल वाले नंबर को हम ऐड कैसे करते हैं। डेसिमल के नीचे डेसिमल लगा लो और फिर जैसे जो नंबर लिखा है वैसे लिख दो। 8.5 डेसिमल हम यहाँ लगा देंगे, डेसिमल से पहले 8 लिखा है, डेसिमल के बाद 5 लिखा हुआ है। फिर 30.08 डेसिमल के नीचे डेसिमल, डेसिमल के लेफ्ट साइड में 0 लिखा है, उसके लेफ्ट 3 लिखा है, डेसिमल के राइट 0 लिखा है, उसके बाद 8 लिखा हुआ है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि डेसिमल के राइट साइड लास्ट में हम चाहे जितने जीरो लगा सकते हैं, तो 8.5 है, 5 के बाद एक जीरो यहाँ और एक जीरो यहाँ, दो जीरो लगा देंगे। इसी तरह ये 30.08 है, यहाँ भी एक जीरो लगा देंगे। अब सिंपल इनको ऐड कर लो, 700 ये तो आपका 7 हो गया, 008 ये आपका 8 हो गया, 050 ये आपका 5 हो गया, 0.080 ये आपका 8 हो गया और ये 3, तो इनका सम क्या आ गया 38.587। दस zero point zero zero seven plus eight point five plus thirty point zero eight equal होगा 38.587 के। तो ए वाले का आंसर हो गया। अभी वाला देख लेते हैं। यहाँ पर देखो आपका एक होल नंबर दिया हुआ है 15, 15 डेसिमल वाला नंबर है नहीं, लेकिन इसमें भी हम डेसिमल लगा सकते हैं, यानी यहाँ पर राइट साइड डेसिमल लगा सकते हैं और जितने चाहे आगे जीरो लगा सकते हैं। क्योंकि ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ कि अगर कोई डेसिमल वाला नंबर है उसमें डेसिमल के राइट साइड सारा जीरो है या कोई भी नंबर नहीं लिखा, तो उस डेसिमल को, और अगर जीरो लगा है तो जीरो को हटा सकते हैं। याद रहे डेसिमल के बाद कोई नॉन जीरो नंबर नहीं होना चाहिए, या तो कुछ ना हो या तो जीरो हो, तो उसको पूरा हटा सकते हैं। यानी डेसिमल हटा दोगे उससे 15 बचेगा। तो अगर हटाने से कोई फर्क नहीं पड़ा तो लगाने से भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लगाने से हमारा एडिशन हो जाएगा। तो दूसरा वाला नंबर देखोगे डेसिमल के बाद 3 डिजिट है, तो यहाँ पर भी 15 में हम डेसिमल के बाद 3 जीरोज लगा देंगे, यानी इस 15 को हम एडिशन के लिए ऐसे लिख लेंगे 0 0 0। तो देखो डेसिमल के बाद तीन जीरो है तो डेसिमल और ये तीनों जीरो हटा सकते हैं, लेकिन काम के लिए हमने लगा लिया है। फिर 0.632, फिर 13.8, इसमें भी दो जीरो लास्ट में लगा देंगे। अब इसको ऐड कर लो तो ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, 6 और 8 14 का 4 यहाँ, 1 कैरी 1 5 6 हो गया, 6 3 9 हो गया, यानी यह डेसिमल हो गया, ये 9 हो गया और 1 1 2 हो गया, 29.432। दस fifteen plus zero point six three two plus thirteen point eight equal twenty nine point four three two. तो बी वाले का आंसर हो गया। सी वाला भी इसी तरह से कर लेंगे। अब देखो 0.55, एक और यहाँ जीरो लगा दें। अब इसको ऐड कर लेना है, 6 4 10 का 0 यहाँ 1 कैरी, 1 7 8 5 13 का 3 यहाँ 1 कैरी, 6 हो गया पॉइंट सेवन टू। दस twenty seven point zero seven six plus zero point five five plus zero point zero zero four ये बराबर हो जाए कितने, 27.630। अब जैसे मैंने बताया था कि डेसिमल के राइट साइड अगर लास्ट में जीरो है तो उसको हटा सकते हैं, या अगर नहीं है तो लगा सकते हैं। तो ये जीरो लगाने का कोई मतलब नहीं, तो उसको हटा देना। तो सी वाला पार्ट हो गया। डी वाला इस तरह से आप लिख लोगे। देखो 25.65, इसमें यहाँ जीरो लगा देंगे और 3.7 यहाँ लास्ट में जीरो लगा देंगे, ताकि जितनी प्लेस तक एक नंबर है 9.005, ये डेसिमल के बाद तीन डिजिट है, तो हम ये कोशिश करेंगे कि सारा जो भी नंबर हमको दिया है उसमें डेसिमल के बाद तीन डिजिट हो। तो ऐड करने पे 38.355 आंसर आ जाएगा। ई वाला भी इस तरह से आप लिख लोगे। डेसिमल के बाद तीन डिजिट तक हमको सारे नंबर लिखने हैं, तो 0.75 यहाँ हम जीरो लगा देंगे, फिर 2 लिखा है यानी यहाँ पॉइंट लगा के तीन जीरो लगा देंगे। अब इसको ऐड कर लो, तो सम करने के बाद आपका आंसर 13.175 आएगा। अब एफ वाले में देख लो, डेसिमल के बाद दो डिजिट तक नंबर लिखा हुआ है, तो सारे नंबर को हम डेसिमल के बाद दो डिजिट तक लिखेंगे। तो 280.69 है, 25.2 यहाँ जीरो लगा देंगे, 38 है पॉइंट दो जीरो लगा देंगे। तो सेम प्लेस पे जो डिजिट है वो एक लाइन में हमारी आएंगी। जैसे 280 में वंस वाली प्लेस पे 0 है, 25 में 5 है, 38 में 8, तो वंस वाली प्लेस सारा एक लाइन के अंदर। टेंस वाली प्लेस पे देखो यहाँ पर 8 है, यहाँ 2 है, यहाँ 3 है, एक लाइन में। 100 वाली प्लेस पे 280 में तो 2 है, बाकी में 100 वाली प्लेस पे कोई नहीं है। इसी तरह डेसिमल के राइट साइड आप सेट कर सकते हो। तो सम करने पे आपका आंसर 343.89 आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 1 हमारा हो गया।
आप में से कुछ लोग बुक्स के बारे में मुझसे पूछ रहे थे, तो मैं ओसवाल बुक्स को सजेस्ट करूंगा। इसको मैंने देखा है और इससे पढ़ के आप अच्छा स्कोर कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें हैं, जैसे रिवीजन नोट्स हो गया, इस तरह के माइंड मैप्स आपको मिल जाएंगे, जो इन टेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं जैसे ट्राइदीज वगैरह, उसके डिटेल सोल्यूशन आपको यहाँ मिल जाएगा, और एक्सरसाइज के क्वेश्चन के सोल्यूशन, एनसीईआरटी एग्जाम्पल जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। फिर जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग जो कॉम्पिटेंसी या क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चन है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे।
अगर आपको परचेज करना है तो चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाना। यहाँ पर आप देखोगे class 6 व्हाट्सएप चैनल, इसका लिंक मिलेगा, इसको ओपन कर लेना। यहाँ टॉप पे जो चैनल का नाम लिखा है उस पर क्लिक करना है, रीड मोर पे क्लिक करना है, तो देखो class 6 बुक, इसका लिंक आपको मिल जाएगा। यहाँ से क्लिक करके अमेजन से आप परचेज कर सकते हो। Question number 2, Rashid spent rupees 35.75 for maths book and 32.60 for science book. Find the total amount spent by Rashid.
तो Rashid ने मैथ की बुक पे इतना खर्च किया, साइंस पे इतना खर्च किया, टोटल कितना खर्च किया, दोनों को ऐड कर लोगे तो टोटल आ जाएगा। तो आप लिखोगे money spend for maths book rupees thirty five point seven five, money spend for science book equals rupees thirty two point six zero. Total amount spend या लिख सकते हो टोटल मनी स्पेंड, ये कैसे निकलेगा, दोनों को ऐड कर दो। अब अगर डायरेक्ट कर सकते हो तो डायरेक्ट लिख दो, नहीं तो नीचे सम करके आप दिखा देना इस तरह से। तो ये फाइव हो गया, सेवन सिक्स थर्टीन का थ्री यहाँ, फिर decimal one carry, one plus five six और सिक्स टू एट और थ्री थ्री सिक्स, तो सिक्सटी एट पॉइंट थ्री फाइव आ गया। तो आप यही लिख देना, therefore total amount spend equals rupees sixty eight point three five. तो ये इसका आंसर हो गया। Question number three, Radhika's mother gave rupees ten point five zero and her father gave fifteen point eight zero. Find the total amount given to Radhika by the parent. तो राधिका की माँ ने इतना रुपए दिया, फादर ने इतना रुपए दिया, टोटल कितना उनके पेरेंट ने दिया ये आपको बताना है। टोटल मतलब सम कर दो। तो आप लिखोगे money given by mother rupees ten point five zero, money given by father equals rupees fifteen point eight zero, total amount given by the parents equal, दोनों को ऐड कर देंगे। अब इसको भी चाहो तो लिख के दिखा दो कि कैसे ऐड करना है, नहीं तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हो। तो डायरेक्टली आप ऐड करोगे तो देखो डेसिमल के बाद जो लिखा है, अगर मनी की बात करें तो वो पैसा होता है, यानी फिफ्टी पैसा और एट्टी पैसा, इसको ऐड करेंगे तो वन थर्टी पैसा आएगा। अब हंड्रेड पैसा आपका वन रुपी बनाता है, तो वन थर्टी पैसे का मतलब क्या है कि हंड्रेड पैसा और थर्टी पैसा, हंड्रेड पैसा मतलब वन रुपी, वन रुपी और थर्टी पैसा। और डेसिमल के लेफ्ट जो लिखा है वो रुपी लिखा है, यानी टेन रुपी और फिफ्टीन रुपी, इसको ऐड करेंगे ट्वेंटी फाइव रुपी आएगा। और वन रुपी और ऐड कर दो तो ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ और थर्टी पैसा। ना समझ में आया तो आप जैसे करते हो लिख के ऐड कर लेना, ये मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ जिससे आपका टाइम भी बचेगा और ईजी भी है। तो ये हो जाएगा rupees twenty six point three zero, नहीं तो रफ में साइड में भी ऐड कर सकते हो। Question number four, Nasreen bought three metre twenty centimetre cloth for her shirt and two metre five centimetre cloth for her trouser. Find the total length of cloth bought by her. तो इतना कपड़ा शर्ट के लिए लिया, इतना कपड़ा ट्राउजर के लिए लिया, तो टोटल लेंथ आपको बतानी है, यानी कितना टोटल कपड़ा लिया उसने। तो ऐड कर देंगे इसको भी। तो आप लिखोगे length of cloth bought for shirt equal three metre twenty centimetre. अब इसको डेसिमल के फॉर्म में पहले लिख लेना है। कैसे लिखेंगे हम, देखो मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं, तो थ्री मीटर तो कुछ करना नहीं है, ट्वेंटी सेंटीमीटर को मीटर में बदल लेते हैं। तो आप जानते हो वन सेंटीमीटर बराबर होता है वन अपॉन हंड्रेड मीटर के, तो ट्वेंटी सेंटीमीटर किसके बराबर होगा, ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड मीटर के। ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड का मतलब क्या है, देखो हंड्रेड में दो जीरो है तो राइट से डेसिमल दो डिजिट के पहले लग जाएगा, यानी जीरो टू और यहाँ, तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट टू जीरो। अब three plus zero point two zero इसको ऐड करना है, तो थ्री और जीरो होल वाला पार्ट है, ये पूरा ऐड हो जाएगा, उसके बाद पॉइंट टू जीरो आ जाएगा। तो इसको हम सिंपली क्या लिख सकते हैं, थ्री पॉइंट टू जीरो मीटर। अभी मैंने बताया ना कि थ्री और कैसे ऐड होगा, थ्री पॉइंट टू दो जीरो लगा लो और जीरो पॉइंट टू जीरो लगा लो, इस तरह से ऐड कर लेंगे तो जीरो हो गया, जीरो टू आपका टू हो गया, डेसिमल के नीचे डेसिमल और थ्री जीरो थ्री, तो थ्री पॉइंट टू जीरो इस तरह से आ जाएगा।
फिर आप लिखोगे length of cloth bought for trouser, trouser के लिए 2 मीटर 5 सेंटीमीटर उसने परचेज किया। अब 5 सेंटीमीटर को मीटर में बदल लो, तो अभी मैंने आपको बताया कि सेंटीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो बस 100 से डिवाइड कर देना है। 100 में दो जीरो यानी राइट से दो डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा। राइट से चलेंगे एक डिजिट ये, और 5 से पहले तो कोई डिजिट है नहीं तो जीरो लगा देंगे, इसके बाद आपका डेसिमल लगेगा, यानी ये क्या हो जाएगा 0.05। अब इसको ऐड कर दो, जीरो होल वाला पार्ट है, 2 के साथ ऐड हो जाएगा, यानी ये आपका हो जाएगा 2.05 मीटर। फिर आप लिखोगे total length of cloth bought, total length कितनी है 3.20 मीटर प्लस 2.05 मीटर। इसे आप रफ में ऐसे ऐड कर सकते हो या यहाँ लिख के दिखा सकते हो, जैसे आप लिख दो यहाँ पर 3.20 और 2.05, ठीक है, इसको ऐसे रफ में लिख लेना। 0 और 5 आपका 5 हो गया, 2 और 0 आपका 2 हो गया, पॉइंट थ्री टू फाइव हो गया, यानी ये आपका आ जाएगा 5.25 मीटर्स। देखो जब दो नंबर को ऐड करना हो और डेसिमल के बाद ज़्यादा डिजिट्स ना हो तो आप डायरेक्ट ऐड कर सकते हो, नहीं तो रफ में ऐड करके डायरेक्ट लिख दो आंसर। अगर थोड़ा सा बड़ा है तब आप करके दिखा देना। तो क्वेश्चन नंबर 4 हमारा हो गया। Question number 5, Naresh walk 2 kilometre 35 metre in the morning and 1 kilometre 7 metre in the evening, how much distance did he walk in all. तो सुबह इतना चलता है, शाम को इतना चलता है, टोटल वो कितना चलता है ये आपको बताना है। तो आप लिख देना distance walked in the morning, तो ये आपका 2 किलोमीटर 35 मीटर हो गया। अब इसको डेसिमल के फॉर्म में लिखेंगे, उसके लिए जो मीटर है उसको किलोमीटर में बदलना पड़ेगा। तो ये 35 मीटर है, इसको किलोमीटर में बदलना है, तो 1 मीटर में आपका 1 अपॉन थाउजेंड किलोमीटर होता है, यहाँ पर 35 मीटर है तो बस 1 की जगह आप 35 कर दो। अब 1000 में 3 जीरो है, यानी राइट से 3 डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, तो राइट से चलेंगे तो 5 3 से पहले कुछ नहीं तो 0 लगा लो, फिर डेसिमल लगेगा, यानी ये आपका आ जाएगा 0.035 किलोमीटर। अब पिछली वाली एक्सरसाइज में आपने सीखा होगा कि इन दोनों को हम ऐड कर देते हैं, यानी ये 2 किलोमीटर और ये 35 मीटर, क्योंकि ये मीटर में था, अलग यूनिट थी तो हम ऐड नहीं कर सकते थे। अब किलोमीटर में बदल लिया हमने तो अब इसको ऐड कर सकते हैं, यानी ये 2 किलोमीटर ऐड हो जाएगा 0.035 किलोमीटर से। तो 2 वाला हमारा वंस प्लेस पे है, ये 0 हमारा वंस प्लेस पे है, इनको ऐड कर लोगे 2 प्लस 0 आपका 2 ही होता है। फिर डेसिमल के बाद जो डिजिट लिखी है वो सारा लिख देंगे, यानी 035। तो ये इतनी कहानी आप रफ में कर सकते हो, ये अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो डायरेक्ट ही कर सकते हो। डायरेक्ट आप कैसे करोगे, आप देखोगे कि 35 मीटर है, किलोमीटर में बनाना है, यानी 1000 से डिवाइड होगा तो राइट से 3 डिजिट के पहले डेसिमल लगेगा। यहाँ पर 35 दो ही डिजिट है, यानी इसके पहले एक जीरो भी लगाना पड़ेगा, तो 035 होगा, ये डेसिमल हो गया। अब ये जब 2 से ऐड होगा तो यहाँ जो 0 है वो 2 से ऐड हो जाएगा, बाकी 0.035 वैसे ही रहेगा, तो ये हो जाएगा 2.035 kilometre. Distance walked in the evening 1 kilometre 7 metre, ये बराबर कितना हो जाएगा, देखो 7 मीटर है, 1000 से डिवाइड होगा तब आपका किलोमीटर में बदलेगा, यानी राइट से 3 डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, एक डिजिट उससे पहले कुछ नहीं जीरो लगा देंगे, दूसरी डिजिट फिर कुछ नहीं है जीरो लगा देंगे, 3 डिजिट हो गई, अब यहाँ डेसिमल लग जाएगा, यानी 0.007। तो 1 प्लस 0.007 क्या हो जाएगा, 1.007 किलोमीटर।
टोटल डिस्टेंस वॉक्ड ये कितना हो जाएगा 2.035 किलोमीटर प्लस 1.007 किलोमीटर। इसको भी चाहे रफ में कर लो या चलो लिख के दिखाई देते हैं इस बार। 2.035 1.007 इसको ऐड कर लेंगे तो जो जिस प्लेस पे है वो उसके नीचे आएगा और वैसे ही ऐड होगा। 5 और 7 आपका 12 होता है, 2 यहाँ 1 कैरी, 1 3 आपका 4 होता है, फिर ये आपका 0 हो गया, पॉइंट टू और 1 3 हो गया। तो आप लिख दोगे 10। The distance Naresh walked in all, यानी टोटल कितना उसने चला, तो ये आ जाएगा 3.042 किलोमीटर। तो क्वेश्चन नंबर 5 हमारा हो गया। Question number 6, Sunita travel 15 kilometre 268 metre by bus, 7 kilometre 7 metre by car, 500 metre on foot in order to reach school. तो इतना इतना वो चली स्कूल जाने के लिए। How far is her school from her residence, तो उसके घर से स्कूल कितना दूर है, रेजिडेंस यानी जहाँ वो रिसाइड करती है, जहाँ वो रहती है, वहाँ से स्कूल कितना दूर है। तो बस से इतना चली, कार से इतना चली, पैदल इतना चली, तब जाके स्कूल पहुंची। तो ये पूरा हम ऐड कर देंगे तो टोटल आ जाएगा कि हाँ कितनी दूरी है जहाँ वो रहती है वहाँ से स्कूल की। Distance travelled by bus 15 kilometre 268 metre, तो 15 किलोमीटर और ये 268 मीटर जो है इसको किलोमीटर में बदलेंगे तो 268 है, यानी 1000 से डिवाइड होगा, राइट से 3 डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा। तो इसको आप यहाँ दिखा भी सकते हो और डायरेक्ट भी कर सकते हो जैसा हम करते हुए आ रहे हैं। चलो यहाँ करके हम दिखा देते हैं ताकि एक बार में सारी चीज़ें इसको करने में प्रॉब्लम है, वो दो स्टेप में कर सकता है। तो 0.268 किलोमीटर ये हो गया। अब इन दोनों को आप ऐड कर लो तो ये आपका 15.268 किलोमीटर आ जाएगा। Distance travelled by car 7 kilometre 7 metre, तो 7 किलोमीटर ऐसे ही रहेगा, 7 मीटर को किलोमीटर में बदल लो तो देखो 7 है, राइट से 3 डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा तो 3 जीरो लगा देंगे, तो यहाँ आपका ये क्या हो जाएगा 0.007 किलोमीटर। अब इन दोनों को आप ऐड कर लो, डेसिमल वाले नंबर को होल नंबर के साथ कैसे ऐड करते हैं आप जानते ही हो, 7.007 किलोमीटर आ जाएगा। डिस्टेंस ट्रेवल ऑन फुट, पैदल कितना चली 500 मीटर, 500 मीटर कितना होता है, इसको डायरेक्ट किलोमीटर में बदल लो 0.500 किलोमीटर। अब आपको टोटल डिस्टेंस ट्रेवल निकालना है, तब आप डिस्टेंस बता पाओगे। तो टोटल डिस्टेंस ट्रेवल जितनी भी हमने वैल्यू निकाली सबको हमको ऐड कर देना है। अब देखो यहाँ पर बड़ा नंबर है, 3 नंबर्स है, तो इसको डायरेक्टली करने में आपको प्रॉब्लम आएगी, तो इसको आप लिख के दिखा देना, ये बेस्ट रहेगा। 8 7 15 का 5 यहाँ, 1 कैरी, 1 और 6 आपका 7 हो गया, 2 5 आपका 7 हो गया, पॉइंट फाइव सेवन ट्वेल्व का 2 यहाँ, 1 कैरी, तो 22.775 ये इसका सम आ गया। अब आप लिखोगे, आपको क्वेश्चन में पूछा गया था how far is her school from her residence, तो आप लिख देना Sunita school is 22.775 kilometre far from her residence. तो इस 6 वाले का आंसर हो गया। या आप इतना बड़ा स्टेटमेंट नहीं लिख सकते तो आप लिख देना the required distance is 22.775 kilometre.
Question number seven, Ravi purchase five K G four hundred gram rice, two K G twenty gram sugar and ten K G eight fifty gram flour. Find the total weight of his purchase. तो ये ये चीज़ें उसने खरीदी, तो टोटल वेट कितना हुआ? तो सबका अलग अलग जो वेट दिया है उसको ऐड कर दो तो टोटल वेट आ जाएगा। पहले आप स्टेटमेंट लिखोगे, वेट ऑफ राइस ये कितना है five K G four hundred gram. अब इस ग्राम को के जी में बदल लो ताकि ये डेसिमल वाला नंबर बन जाए। तो ये चीज़ आप जानते हो कि ग्राम से के जी में बदलना है तो थाउजेंड से डिवाइड करेंगे, थाउजेंड में तीन जीरो होते हैं, यानी डेसिमल कैसे लगेगा, राइट से तीन डिजिट के बाद, तो 400 ग्राम है, यानी राइट से चलेंगे तो एक दो तीन, यहाँ पर डेसिमल लगेगा। तो इसको हम लिख सकते हैं five K G plus zero point four zero zero, ये ग्राम से के जी बन गया ना। अब इसको आप ऐड कर सकते हो, यानी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, फाइव पॉइंट ज़ीरो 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 लिख सकते हैं, और ये ज़ीरो पॉइंट फोर ज़ीरो ज़ीरो, तो ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, ज़ीरो यहाँ फोर हो गया, पॉइंट फाइव, तो ये five point four zero zero K G हो गया। वेट ऑफ शुगर की बात कर लें, टू के जी ट्वेंटी ग्राम, तो टू के जी प्लस देखो ट्वेंटी है, राइट से एक दो तीसरी जगह कुछ नहीं, ज़ीरो लगा देंगे, यानी ये हो जाएगा zero point zero two zero K G. इसको ऐड कर लो तो two point zero two zero K G आ जाएगा। वेट ऑफ फ्लोर यानी आटे का क्या वेट है, ten K G eight fifty gram, तो ten K G plus eight fifty का क्या हो जाएगा, zero point eight five zero K G. इसको ऐड कर लो तो ten point eight five zero K G आ गया। तो आप लिखोगे total weight of Ravi's purchase, Ravi ने जो चीज़ें खरीदी उसका टोटल वेट कितना है, five point four zero zero K G plus two point zero two zero K G plus ten point eight five zero K G. इसको आप नीचे ऐड करके दिखा दो क्योंकि ढेर सारे नंबर हैं, यानी तीन नंबर है, बड़े भी नंबर है। तो इसको ऐड करेंगे तो ये ज़ीरो हो गया, ये सेवन हो गया, फोर एट ट्वेल्व का टू यहाँ, decimal one carry, one five six two eight और ये one. Therefore total weight of Ravi's purchase ये कितना हो जाएगा, eighteen point two seven zero K G. तो ये इसका आंसर हो गया और ये एक्सरसाइज भी हमारी कंप्लीट हो गई। एक्सरसाइज और ट्राइदिस के सोल्यूशन देखने तो मेरी वेबसाइट है W W dot e study वाला डॉट कॉम, वहाँ विजिट करके देख सकते हो। मेरा व्हाट्सएप चैनल उसको भी आप फॉलो कर लो ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। प्राइवेसी आपकी मेंटेन रहेगी, यानी आपका नाम और फोन नंबर किसी को भी विजिबल नहीं होगा। कि और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो इस तरह से आपका मोबाइल होगा, वीडियो चल रही होगी, पहले आप वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे आपको मोर लिखा होगा वहाँ क्लिक करना है, फिर यहाँ भी आपको मोर लिखा है यहाँ भी क्लिक करना है, स्क्रॉल डाउन करोगे तो ये आपका ये पूरा डिस्क्रिप्शन है, तो इसके अंदर आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, ठीक है, साइंस मैथ इस तरह से। तो जिस चैप्टर की वीडियो आपको देखनी है उस चैप्टर का नाम लिखा हो, उसके साथ एक लिंक होगा साइड में या नीचे, उस पर आपको क्लिक करना है, तो उस चैप्टर की प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी और सारी वीडियो वहाँ से उस चैप्टर की देख सकते हो। Okay, thank you.